हेलो फ्रेंड्स नर्वस सिस्टम के पार्ट वन में मैंने आपको निूरान का इस्ट्रक्चर और नर्वस सिस्टम के बेसिक्स आपको बता दिये हैं ठीक है अब इसमें इस वीडियो में हम neuron में किस तरह से impulse का generation होता है और उसका transmission होता है मतलब impulse कैसे आगे बढ़ता है इसके बारे में हम बात करेंगे थोड़ा सा इसका introduction मैंने आपको पिछले वीडियो में दिया है अगर आपने part 1 नहीं देखा है neural conduction का तो आप वो जरूर देख लें nervous system का part 1 अब इसमें हम देखने वाले है generation and conduction of nerve impulse कि एक जो neuron है उसमें nerve impulse किस तरह से generate होता है और किस तरह से वो transmit होता है इसको हम इस वीडियो में देखेंगे ठीक है तो देखे ये एक zone है दो pictures बने हुए कैसे transmit होता है उसका ये वाला जो part है ये जो है ये इधर cyton है ये dendron dendrites है जैसे कि आपको मैंने पहले बताया है और ये exon है इस side में telodendria है ठीक है और telodendria का structure मैंने आपको बताया है कि इसमें synaptic knobs होते है और उनके अंदर भरे होते है synaptic vesicles जिसमें ऐसे टाइल कोलीन भरा होता है अब यहां पर देखिए थोड़ा सा कुछ चीज़े हम repeat कर रहे है थोड़ा सा दो मिनट में ये अंदर का जो liquid है exolema ये पूरा जो membrane है exolema ठीक है exon का जो membrane है exolema इसके अंदर जो liquid भरा हुआ है that is called ये जो बाहर में liquid है ये कहलाता है ECF extra cellular fluid हमारे body में जितने भी organs हैं जितने भी tissues हैं उनमें cells के बाहर जो liquid भरा होता है उसे ECF ही कहा जाता है extra cellular fluid या tissue fluid अब ये अंदर और बाहर यानि exoplasm में अंदर और ECF हैं यानि बाहर इन दोनों में कौन कौन से ions हैं इनको आप पहले देख लीजिए तो अंदर में जो ion होता है वो होता है potassium ion और होते हैं protein के molecules और ये भी negatively charged होते है protein अब बाहर में ज्यादा मात्रा में होती है sodium ion ठीक है तो ये तीन ion का हमको यहाँ पर ज्यादा काम है अंदर में है potassium ion, protein ion negative charge है protein और बाहर में sodium ion और ये sodium जो है plus charge है जैसा कि हमेशा होता है ठीक अब जो है ये जो neuron है इसमें हम दो condition देखेंगे एक है resting condition और resting condition का मतलब है जब इसमें किसी प्रकाग का impulse conduct नहीं हो रहा है उस condition को हम इसके polarized condition कहते है polarized ठीक है और जब इसमें impulse produce होता है, conduct होता है उस condition में हम इसे कहेंगे in action condition और उसमें जो charges develop होते है that is called action potential resting condition में जो charges होते हैं उन्हें हम कहते हैं resting potential और जो action condition में charge develop होता है उसे हम कहते हैं action potential resting potential, action potential resting condition को अपन polarized condition कहते हैं और action condition को हम depolarized condition कहते हैं अब फिर से resting condition में आना repolarized condition कहलाता है तो अभी आप देखिए सबसे पहले resting condition कैसे developed होता है ठीक है तो बाहर में sodium iron होते हैं और अंदर में potassium iron होते हैं इन दोनों का influx और outflux थोड़ा बहुत चलते रहता है sodium iron हाला कि इसका जो permeability है थोड़ा कम होता है potassium iron की permeability ज्यादा होती है तो यह अंदर बाहर जाते रहते हैं चुकि अंदर में potassium iron ज्यादा है बाहर में sodium iron ज्यादा है तो यहाँ पर एक concentration gradient ज्यादा develop हो जाता है उसे कार्ण से sodium अंदर potassium बाहर जाते रहता है यह जो membrane है exolema यह protein के लिए impermeable है इसलिए वो अंदर बाहर नहीं जा सकता protein बाकि यह दोनों के लिए permeable है हाला कि इसमें भी sodium के लिए less permeable है potassium के लिए more permeable है अब होता यह है कि जब sodium और potassium अंदर बाहर जा रही है तो इसके लिए इसमें रोकने के लिए इसको एक और बेवस्था बनाके रखती है और वो बेवस्था यह होती है कि जो exolema में carrier proteins होते है exolema जो membrane है उसमें कुछ protein molecules carrier protein का काम करते है carrier, transport protein का काम करते है तो यह क्या करते है अंदर आने वाले sodium को अंदर की तरफ bind कर लेते है ठीक है यह देखिए अंदर की तरफ sodium bind हो गए तीन sodium अंदर की तरफ bind हो गए और बाहर जाने वाले potassium को बाहर की तरफ bind कर लेता है लेकिन यह potassium सिब दो bind हो पाते है बाहर की तरफ इसलिए कि potassium का size बड़ा है 19 इसका atomic number है और sodium का size छोटा है 11 इसका atomic number है इसलिए तीन सोडियम और दो पोटेश्यम आइन बाइट हो पाते हैं फिर ये जो प्रोटीन मालिकूल है केरियर पोटीन ये ऐसे घूम जाता है कनफर्मेशनल चेंज बोलते हैं इसको ऐसे घूम जाने से जो पोटेश्यम बाहर गया हुआ थो अंदर आ गया और जो सोडियम अंदर आया थो बाहर चला गया तो जो सोडियम अंदर आ रहे थे लगबग पूरे के पूरे वापस बाहर चले गया और जो पोटेश्यम बाहर जा रहे थे उसमें से अधिकास पोटेश्यम अंदर आ गया इस प्रोसेस को अपन सोडियम, पोटेशियम, पंप कहते हैं सोडियम, पोटेशियम, पंप कहते हैं यह energy driven है energy याने ATP खर्च होते हैं लेकिन अब यहां पर एक विसेज़ बात यह है कि जितने सोडियम अंदर आ रहे थे वो उतने तो बाहर चले गए पंप के द्वारा लेकिं जितने potation बाहर जा रहे थे उतने potation अंदर नहीं आ पाए क्योंकि थोड़ी कम मात्रम बें आ रहे हैं देख सकते हैं दो ऐसा तो जो potation है जो बाहर रहे गए वो membrane के बाहर इकठे होने लगते हैं यह देखिए, यह जो plus charge दिख रहा हैं, यह potaltsum के कारण से plus charge है, जो यहाँ पर membrane के बाहर इकठे हो गए, यह potentium है जो अंदर नहीं आ पाई, जो बाहर गए थे लेकिं पमब के द्वारा यह अंदर नहीं आ पाई, यह potentium आए बाहर की तरफ इकठा हो गए, membrane के बाहर की करते हैं अंदर के protein को जो की negatively चार्ज है अंदर में negative charge नों protein है उनको बाहर खीचने के कोशिज करते हैं लेकिन यह Mexican मैंने आपको बताया था protein के लिए impermeable हैं तो protein के ions negatively charged ions बाहर नहीं जा पाते हैं लेकिन वो की तरफ ऐसी कठ्थे हो जाते हैं यह देखिए यह अंदर की तरफ इकठ्थे हो गए यह जो चार्ज दिख रहे हैं माइनस वाले यह अंदर की तरफ इकठ्थे हो गए यह देखिए अब होता यह है कि बाहर की तरफ प्रस चार्ज है अंदर की तरफ माइनस चार्ज है तो एक potential difference यहाँ पर डेवलप हो गया यहाँ पर एक charge डेवलप हो गया उस charge की जो value है अंदर की तरफ माइनस 70 मिली वोल्ट होती है यह एक charge जो है develop हो गया membrane में और इसी charge को जो माइनस 70 मिली वोल्ट हमने लिखा है अंदर की तरफ as compared to outer side यह माइनस 70 मिली वोल्ट ही यहाँ पर resting membrane potential है अभी यह वो condition है जब यह membrane किसी impulse को conduct नहीं कर रहा है उस condition में यह charge develop हो है माइनस 70 अंदर की तरफ और अंदर की तरफ है प्रोटीन बाहर की तरफ है potassium जो इनको इस charge को develop किये हुए है and that charge is called resting membrane potential अब इस condition में membrane पड़ा हुआ है अब माल लो हम यहाँ पर आप देख सकते जो rate color में दिख रहा है यहाँ पर हम एक impulse को develop करते हैं touch करते हैं से यहाँ पर impulse develop होगा तो यहाँ पर क्या चेंज आएगा देखिए जब यह resting condition में था तो sodium और potassium limited amount में अंदर बाहर हो रहे थे यह जो channel है जो gate है sodium और potassium का वो पुरी तरह से खुला हुआ नहीं था थोड़ा बहुत गैप था बस उसी में से पोटेशम बाहर sodium अंदर ऐसे अंदर बाहर कर रहे थे फिर पोटेशम पोटेशम पंप चलाके हम उसको manage कर रहे थे चैनल के gate जो है बंद थे लेकिन अब जो है हम यहाँ पर impulse develop कर रहे हैं अभी इस साइड में पूरा resting membrane है इस साइड में यहाँ पर हम impulse develop करेंगे तो जैसे हम touch करते हैं या कोई impulse develop होता है तो यहाँ पर particularly क्या होता है देखिए यहाँ पर जो membrane की permeability है जो gate है वो change हो जाती है और sodium के लिए gate खुल जाते हैं पहले थो थोड़े बहुत अंदर बाहर हो रहे थे थोड़े बहुत gaps में से अंदर बाहर हो रहे थे लेकिन अब gate को ही खोल दिया हमने gate को खोलने से बाहर में जो sodium आयन बहुत ज्यादा मात्रा में है वो तेजी से अंदर आने लगते हैं यह देखिए यह अंदर आ रहे हैं sodium बहुत तेजी से अंदर आने लगते हैं और sodium के अंदर आने से sodium चुकी plus charge है और अंदर में हमने देखे protein के minus charge develop कर रखे हैं और यह minus 70 millivolt है यह charge plus charge के कराण से neutral होना पर रूह जाता है तो तो minus 70 जो है नुट्रल होकि zero की तरप फी plus की तरप जाएगा तो – 70 से minus 60 लो माइनस 55 फीर और कम होते होते 0 फीर फिर plus होते होई चला जाएगा प्लस 45 तक जाता है जो माइनस 70 था वो प्लस 45 तक जाता है लेकिन इस बीज में एक बार और चेंज आता है क्या चेंज आता है देखें कि जब हमने टच किया था तो सोडियम का गेट खुला लगी कुछ गेट खुले थे सभी गेट नीखुले थे सोडियम अंदर आया माइनस 70 को निट्रलाइज करना शुरू किया और जैसे ही माइनस 60 के बाद माइनस 55 पहुंचता है वैसी बाकी गेट भी खुल जाते हैं यहां पर के और जो सोडियम अंदर आ रहे थे और बहुत तेजी से अंदर आते हैं पहले तो तेज आ ही रहे थे अब और ज़्याद तेज आने लगते हैं तो यह जो माइनस 55 से 0 फी प्लस 45 चाड़ने का काम है यह इस पार्टिकुलर प्लेस पे बहुत तेजी से होता है माइक्रो सेकंड्स में कम्प्लीट होत लेकिं बाकी जगह पे पहले जैसी स्थिती बनी हुई है बाकी जगह पे अंदर प्लस स्वारी माइनस सेवन्टी और बाहर में प्लस यह कंडिशन बाकी जगह बना हुआ है एक्जोलेमा में अब क्या होगा कि यह इंपल्स आगे बढ़ेगा यह जो प्लस 45 वाला एक्शन पोटेंशल डेवलप को यह पार यहँआ पर यह प्लस 45 को अपन एक्शन पोटेंशल बोलते हैं ठीक है जो माइनस सेवन्टी था और रेस्टिंग मेंब्रेंट पोटेंशल था यह एक्शन प पॉडियुम यहने प्लस जाज अंदर की तरफ मूफ करेंगे तो यह इक पॉइंट पर जो माइनस है उसको नियूट्रल की तरफ ले जाना शुरू करेंगे तो हर एक पायंट का माइनस 70 नियूट्रल तरफ जाएगा तो माइनस 55 तक जाते ही हर जगह के गेट्स जो है खुलते चले जाते हैं sodium गेट्स मतलब अंदर का sodium सिफ इतना करता है कि माइनस 70 को neutral की तरफ ले जाके माइनस 55 तक उतारता है और जैसे ही माइनस 55 होते हर एक पॉइंट पे हर एक पॉइंट का sodium गेट्ट खुलता चला जाता है और हर एक पॉइंट पे ये sodium अंदर आने शुरू हो जाते हैं और जैसे ही sodium अंदर आते हैं ये माइनस 55 भी और neutral होके 0 और फिप्लस 45 पहुंचते चले जाते हैं तो हर एक पाइंट पे action potential याने प्लस 45 पहुंचते चला जाता है और यह impulse आगे बढ़ते बढ़ते टिलो डेंड्रिया तक पहुंच जाता है अब टिलो डेंड्रिया तक पहुंचेगा तो टिलो डेंड्रिया में जो synaptic knobs हैं और इसमें भरे हुए synaptic vesicles हैं वो फूट जाते हैं वो ब्रेक हो जाते हैं synaptic vesicles ब्रेक हो जाते हैं और जब synaptic vesicles ब्रेक हो जाएंगे तो एसे टाइल कोलिन रिलीज होता है और वो synapse को बार करके synaptic cleft को पार करके अगले neuron में या आगे muscle हैं तो वहाँ पर इस message को लेके जाते हैं अगर अगला वाला neuron है तो उनके dendron dendrites में यही action potential develop कर देते हैं और अगर वो muscle है तो muscle के receptors को वो message देते हैं वो impulse देते हैं तो फिर muscle जो है contract होना शुरू हो जाता है तो फिर से बता देता हूं कि action potential hyalic point पर develop होता चला गया तिलो डेंडिया में पहुंचते ही synaptic vesicles में जो acetylcholine भारे हैं वो release हो जाते है वेसिकल्स फर जाते है acetylcholine release हो जाता है और वो अगले neuron के dendron dendrites में जाके touch करता है या muscle में touch करता है तो वहाँ पर फिर वो अपने message को transfer कर देता है और इस तरह से वो अगले वाले में अपना impulse produce कर देता है अब पीछे वापस आते हैं थोड़ा सा हर एक point पर जो plus 45 पहुचा millivolt action potential पहुचा इस action potential के पहुचते ही sodium gate बंद हो जाता है सटाक से क्योंकि हमने sodium gates को खोल रखा था जिससे बहुत सारा sodium अंदर आ रहा था हमने उस sodium gate को बंद कर दिया फट से बंद हो जाएगा वो सारे sodium gate बंद हो जाएगे और potassium gates खुल जाएगे और जो potassium ion अंदर में भरे पड़े थे शुरू से वो potassium ion तेजी से बाहर जाना शुरू हो जाते हैं अब देखें कि potassium ion के बाहर जाने से यानि प्लस charge के बाहर जाने से अंदर में जो प्लस 45 डेवलप हुआ था वो फिर से माइनस की तरब यानि कि 0 और फिर माइनस की तरब यानि माइनस 70 की तरब जाना शुरू कर देता है माइनस 70 की तरब जाना शुरू कर देता है तो हर एक पाइंट पे फिर से माइनस 70 डेवलप होते हुआ चला जाता है यानि कि अब ये मेंब्रेन फिर से रेस्टिंग कंडिशन में आना शुरू हो गया ठीक है तो यह देखिए यहां पर हमने पहले एक्शन पोटेंशन डेवलप किया फिर अंदर ये अंदर देखिए सोडिया माइन के अंदर जाने से ये इंपल्स अंदर जा रहा है है ठीक है और प्लस चार्ज के अंदर जाने से हर एक पइंट कर रहे हैं तो बाहर दूसरा चार्ज मोमेंट करता है इह हैं और action potential आगे बढ़ते चले जाता है हर एक पइंट पर action potential developed करते चले आगे बढ़ने बढ़ने से और पीछे वापस resting condition develop होते चले जाता हैं तो याद रखिये कि action potential develop होता है sodium के अंदर आने से लेकिन action potential से वापस resting potential develop होता है potassium आयन के बाहर जाने से ना कि sodium आयन के बाहर जाने से बाद में जो sodium potassium का balance है sodium potassium pump के दार फिर से maintain किया जाता है लेकिन एक बार तो sodium अंदर आया और potassium बाहर गया तो action potential develop हो और फिर से resting potential develop हुआ तो पहले जो resting potential था minus 70 उसे polarized condition कहते हैं और बाद में जब action potential develop हुआ तो उसे depolarized condition कहते हैं और बाद में फिर से resting potential develop हुआ उसे repolarized condition कहते हैं तो इस तरह से impulse का conduction आगे बढ़ते रहता है और आगे यह यह सिनाप्स का synaptic knob है मैंने आपको बताया था कि जो टिलो डेंडिया का अंतिम सीरा है उसमें एक synaptic knob है आप देख सकते हैं फुला हुआ structure है synaptic knob और इसके अंदर synaptic vesicles भरे हुए हैं और यह synaptic vesicle के अंदर neurotransmitter synaptic vesicle के अंदर neurotransmitter भरा हुआ है जिसको हम कहते हैं acetylcholine और यही फूट जाते हैं synaptic vesicles तो acetylcholine release हो जाता है ऐसे ऐसे release हो जाता है और यह release होके synaptic cleft में आगे जाके next वाले neuron में या next अगर muscle है तो वहाँ पर इस impulse को पहुचा देते हैं तो इस तरह से impulse का transmission होता है synapse में ठीक है transmission of impulse in the synapse ठीक है तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे तो अभी मैंने आपको figure A और figure B में सबसे पहले मैंने आपको बताया है कि impulse कैसे develop होता है और कैसे आगे बढ़ता है ठीक है कैसे ड्यूरुक प्रफ में भी आपको बताया तो पहले हम इसके text को पढ़ लेते हैं कि text में लिखा क्या है ताकि आपको आगे जब पढ़ हो तो आपको clear हो जाए कि हमने क्या पढ़ा है neurons are excitable sense because their memories are in polarized state तो हमने कहा कि polarized state का मतलब है resting condition Do you know why the membranes of the neuron is polarized? तो polarized इसलिए है कि वहाँ पर sodium और potassium का balance चल रहा है और साथ में protein molecule वहाँ पर है उसके काड़ से charge डेवलप हुआ है तो उसी को हम आगे यहाँ पर पढ़ने वाले है different types of ion channels are present on the neural membrane हमने यहाँ पर मुख्यता दो ion channels देखे एक potassium के लिए और एक sodium के लिए these ion channels are selective permeable to different ions तो आपने यह भी देखा था कि sodium के लिए थोड़ा कम permeable है फिर भी अंदर जा रहा था potassium के लिए थोड़ा ज्यादा permeable है तो बाहर जा रहा था when neuron is not conducting any impulse that is resting condition the exonal membrane is comparatively more permeable to potassium ion and nearly impermeable to sodium ion मैंने अभी बताया ना sodium ion के लिए कम permeable है similarly the membrane is impermeable to negatively charged protein present in the exoplasm मैंने आपको यह भी बताया कि protein यहाँ पर पास नहीं हो पाते है उसके लिए permeable नहीं है consequently the exoplasm inside the exon contains high concentration of potassium ion and negatively charged proteins and low concentration of sodium ion मैंने आपको बताया कि exoplasm में potassium ion और protein ion जादा है sodium ion कम है लेकि बाहर में potassium ion जादा है in contrast the fluid outside the exon contains a low concentration of potassium a high concentration of sodium and thus form a concentration gradient बाहर में potassium ion कम है sodium ion जादा है तो यह ion का sodium ion outward and two potassium ion two potassium ions in the cell तो जो sodium ion अंदर आ रहे थे concentration gradient से उनको तीन-तीन को पगल के बाहर फेक रहा है और जो potassium ion बाहर जा रहे थे concentration gradient के कारण से उनको दो दो पगल के नीचे अंदर ला रहे है as a result the outer surface of the exonal membrane processes a positive charged while its inner surface become negatively charged and therefore a polarized therefore is polarized तो मैंने आपको बताया कि पोडेशा माइन जितने बाहर जा रहे थे उतने अंदर नहीं आ पाए तो पोडेशा माइन बाहर इकठे हो गए sodium तो पहले से थे ही तो positive charge डेवलप हो गया बाहर में और अंदर में चुकिए negatively charged protein भी है तो अंदर बाहर एक charge डेवलप हो गया the electrical potential difference across the resting plasma membrane is called as resting potential तो मैंने आपको बताया कि एक potential develop हो चुका है अंदर बाहर इसका मैंने आपको value भी बताया था कि अंदर में minus 70 है ठीक है यह resting membrane potential है अंदर की तरफ तो देख सकते हैं बाहर में plus charge है अंदर में minus charge है यह मैंने अभी आपको कुछ देर पहले बताया detail में कैसे यह impulse develop होता है तो मैंने बताया जहां पर touch करेंगे वहाँ पर sodium gate खुल जाएगा बहुत तेजी संदर आएंगे और minus charge को plus में convert कर देंगे अंदर का when a stimulus is applied at a site हमने दिखा भी figure 1 यह यहां पर यह इसको बता रहा है यहां पर एक impulse develop हो रहा है on the polarized membrane the membrane at the site a becomes freely permeable to sodium मैंने बताया नहीं कि sodium गेट खुल जाते एकदम से अंदर आते हैं this leads to a rapid influx of sodium followed by reversal of the polarity at that site तो यहां पर लिखा है कि reversal of the polarity क्योंकि अंदर साइब में पहले minus था minus 70 वह अंदर साइट का जो charge हो change हो जाएगा opposite हो जाएगा that is the outer surface of the membrane becomes negatively charged and the inner side becomes positive charge तो अंदर में माइनस 70 थो प्लस 45 हो गया तो उतना बाहर माइनस हो जाएगा चुकि अंदर में जब माइनस था तो बाहर प्लस था अब अंदर में प्लस हो गया तो उसका comparison में बाहर माइनस हो गया the polarity of the membrane at the site a is thus reversed and hence depolarized तो पहले माइनस 70 अंदर वह प्लस 45 अंदर हो गया तो reverse हो गया और यह depolarization है the electrical potential difference across the plasma membrane at the site a is called action potential अब यह हो गया प्लस 45 अंदर में which is in fact termed as a nerve impulse यही nerve impulse है जो अब आगे बढ़ेगा at site immediately ahead the exon site B membrane has a positive charge positively charge on the outer surface and a negative charge on the inner surface यह भी हमने देखा is a result a current flow on the inner surface from site a to site b अब अंदर ही अंदर शोडिया बायन move करना सुरू करेगा on the outer surface current flows from site b to a अंदर में जब प्लस चार्ज मूव करेगा तो बाहर माइनस चार्ज मूव करेगा अगर अंदर में माइनस चार्ज मूव करता है तो बाहर प्लस चार्ज मूव करेगा तो अब जो है सोडिया मायन अंदर यंदर जब मूव करना सुरू किया तो अगले तो चैनल गेट को खोलते चला जाता है सोडिया मायन के अंदर में बहुत सोडिया मायन आते जाते हैं दस इंपल्स एक्शन पोडेशल जडिटेड एट साइड एट साइड बी तो आगे बढ़ जाएगा हूँ के अंदर यंदर सोडिया आते जाता है बनके बढ़ ते जाता है हर एक पॉइंट पर pt patient potential develop होते है चले जाता है तिलोटेंट्रिया तक दाराइज इन दाइस्टिमूलस इन्दूस पर्मेबिलिटी अफ सोडियम इस एक्स्ट्रीमली शॉट लिव्ट और जैसा मैंने कहा कि जैसी प्लस 45 होता है सोडियम गेट बंध हो जाता है हर एक जगा का जैसे सोडियम बंध होता है प्लस चार्ज बाहर जाना शुरू हो गया इसके कारण से प्लस 45 फिर से माइनस चला जाता है और फिर से माइनस 70 है जाता है तो फिर से रेस्टिंग पोटेंशल डेवलप हो जाता है at the site of excitation and the fiber becomes one more responsive to further stimulation और जैसे वो रेस्टिंग कर्निशन में वापस आता है फिर से नए stimulus को ले जाने के लिए वो त्यार हो जाता है तो पहले polarized था फिर depolarized फिर वापस polarized हो गया उसको repolarized कहते है और फिर जैसा मैंने कहा कि सिनाप्स के पास पहुचता है आखरी में टिलो डेंड्रिया तो टिलो डेंड्रिया में सिनाप्टिक नॉप्स है उसके अंदर सिनाप्टिक वेसिकल्स है उसमें भरे होए है से टाइल कोलीन नियूरो ट्रांस्मिटर वो फूट के बाहर चले जाते हैं, neurotransmitter, और synaptic cleft को पार काके अगले dendron dendrites में, अगले neuron में, या फिर आगे अगर muscle है, तो muscle में वो अपने impulse transmit कर देते हैं, ठीक है? ए नर्व इंपल्स is transmitted from one neuron to another through junctions called synapse, तो synapse के थुरू ये नर्व इंपल्स आगे पास हो जाते हैं, a synapse is formed by the membrane of a pre-synaptic neuron and post-synaptic neuron, तो pre-synaptic, post-synaptic क्या है? पहला वाला neuron और अगले वाला neuron, पहला वाला pre कहलाता है, बाद वाला post कहलाता है, दोनों के बीच में gap है, synaptic cleft, है न, which may और may not be separated by a gap called synaptic cleft, तो ज्यादा तर में तो synaptic cleft होता है, यहाँ पर लिखा है, कि synaptic cleft हो भी सकता है, और नहीं भी हो सकता है, ठीक है? ये NCRT मे लिखा है, ज्यादा तरबूप्ने नहीं लिखा है, there are two types of synapses, namely electrical synapses and chemical synapses, ठीक है? AT electrical synapses, the membranes of pre and post synaptic neurons are in very close proximity, very close proximity, electric current can flow directly from one neuron into the other, other across these synapses. तो जिनमें गेप नहीं होता य thrilled हिए तोंपर इलेक्ट्रीख ही पास हो जाता है वहांपर आपको एसे टाइलग कोली सिखरेंट करने जोरत नहीं है लेकिन जहाँ पर ये गेप है वहाँ पर फिर वों एसे टाइल कोली सिखरेंट होता है और हों ट्रांस्मीट करता है तो transmission of an impulse across across electrical synapses is very similar to impulse conduction along a single exon तो एक exon से दूसरे exon में जाना वो वैसी जैसे एक ही exam में चल रहा हो ऐसा impulse transmission across an electrical synapses always faster than that across a chemical synapses electrical synapses are rare in our system में देखे लिखा है electrical synapses कम होते हैं मैंने कहाना कि ज्यादा तर में gap होता है और electrical synapses कम होते हैं ठीक है electrical synapses कम होते हैं chemical synapses ज्यादा होते हैं at chemical synapses the membranes of pre and post synaptic neurons are separated by a fluid filled space called synaptic cleft जैसा मैंने बताया कि ज्यादा तर में तो gap होता है है ना do you know how the pre synaptic neuron transmits an impulse action potential across the synaptic cleft to the post synaptic neuron take neurons से दूसरे neuron में कैसे transmit होता है तो अभी मैंने आपको बताए chemical की तरू होता है और that chemical is called neurotransmitter acetylcholine chemicals are called neurotransmitters are involved in the transmission of impulses at these synapses the neurotransmitter में नाम मेने आपको बारबा बताया तो जैसा मैंने बताया कि यह जो synaptic vesicles है यह किनारे आके fuse होए fuse होके फूर जाते है और यह बाहर release कर देखे यह किनारे आके membrane से fuse हो है synaptic जो knobs है उसके membrane से fuse होके यह बाहर synaptic जो transmitter है neurotransmitter उसको release कर रहे है दर रिलीज्ट neurotransmitters bind to their specific receptors present on the post synaptic membrane अब जो दूसरा में दूसरा वाला है neuron उसके receptor से बाइंड हो जाएंगे तो या तो यह neuron है या muscle है मैंने पहले बताया इस binding opens and channels along the entry of finds which can generate a new potential in the post synaptic neuron तो अगले neuron में यह उस potential को develop कर देता है the new potential developed may be either excitatory or inhibitory अब यहां पर बात ऐसा है कि अगर impulse अपने पूरे पावर से generate हो रहा है तो अगला वाला neuron excited हो जाएगा और यह था वो inhibit बीड भी कर सकता है मतलब वो impulse आगे नहीं बढ़ेगा ऐसा भी हो सकता है इसको all are none theory में हम समझते है कि इंपल्स या तो पूरे पावर के साथ generate होता है या बिल्कुल वाले है सेंटल नर्वस सिस्टम और कि इसमें हम ब्रेन के बारे में पढ़ेंगे मेनिंजस के बारे में पढ़ेंगे यह ब्रेन है हमारा इसके उपर तीन मेम्रेन होते हैं डूरामेटर एरेटनाइट पायामेटर उनके बारे में हम यहां पर देखें क्रेंडियल मेनिंजस हैं इनको हम पढ़ने वाले हैं इसके इसमें है और ब्रेन के स्ट्रक्चर है बहुत सारे पार्ट से इसमें इनको हम पढ़ने वाले हैं और उसके बा वाला हूँ नर्वस सिस्टम के पार्स कौन-कौन से हैं और ये ब्रेड हमारा कैसा बना हुआ है ठीक है तो दोस्तों अगर अभी भी आपने मेरे चैनल सेब्सक्राइब नहीं किया है तो क्रिप्या सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकाउन को भी प्रेस कर ले जिससे आपको गुड आफ्टरनून थेंक्यू गुड गुड बाई और फिर मिलते हैं